संजय गदवी ने साल 2001 में मूवी तेरे लिये से एज डिरेक्टर बॉलिवूट में अपने फिल्मी कैरियर की शुरुवात की इस मूवी के लीड कास्ट में अरजुन पुन्च, शिल्पा सकलानी, सोनाली खरे और नीलू कोली शाविल थे ये एक फैमिली ड्रामा म्यूजिकल मूवी थी, इस मूवी का बजट एक करोड 25 लाग था, अपने इंडिया में इस मूवी ने 19 लाग रुपए कमाए, और पुरी दुनिया भर में इस मूवी ने 33 लाग रुपए कमाए, कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ओफिस में दिजास्टर रही, साल 2002 में as a director इनकी अगली मूवी आई मेरे यार की शादी है, इस मूवी के लीड कास्ट में उधे चोपडा, जिमी शेरगिल, विपाशा बसू, अलोक नात, बिंदू और सोरब शुक्रा शामिल थे, ये एक रोमेंटिक कोमेंडिट ड्रामा मूवी थी, इस मूवी का बजट 5 करोड 75 लाग था, अपने इंडिया में इस मूवी ने 8 करोड 34 लाग रुपए कमाए, और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 14 करोड 50 लाग रुपए कमाए, कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स आफिस में समी हिट रही, साल 2004 में as a director इनकी अगली मूवी आई धूम, इस मूवी के लिटकाश में अभिशेक बचन, उदेच चोपड़ा, इशा देओल, रिमी सेन और जान अबराहम शामिल थे, ये एक एक्शन थ्रिलर क्राइम मूवी थी, इस मूवी का बजट 11 करोड था, अपने इंडिया में इस मूवी ने 31 8 लाख रुपए कमाए, और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 47 करोड 70 लाख रुपए कमाए, कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ऑफिस में सुपर हिट रही, साल 2006 में एजे डिरेक्टर इनकी अगली मूवी आई धूम टू, इस मूवी के लिटकाश में रिति इस मूवी का बजट 42 करोड था, अपने इंडिया में इस मूवी ने 81 करोड 1 लाख रुपए कमाए, और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 149 करोड 98 लाख रुपए कमाए, कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ऑफिस में ब्लॉक बास्टर रही, साल 2008 में एजे इनकी अगली मूवी आई किड्नैप, इस मूवी के लिट काच में संजेदत, इमरान खान, मनीशाल लामा, विद्या मालवदे और राहूल देव शामिल थे, ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा मूवी थी, इस मूवी का बजट 31 करोड था, अपने इंडिया में इस मूवी ने 20 करोड 50 लाख रुपए कमाए, और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 34 करोड 15 लाख रुपए कमाए, कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ओफिस में फ्लाप रही, साल 2012 में एज ए डिरेक्टर इनकी अगली मूवी आई अजब गजब लव, इस मूवी के लिट क अर्जुन रामपाल, जैकी भगनानी, दर्शन जरिवाला, किरन खेर और अरशदवार्शी शामिल थे, ये एक रोमेंटिक कोमेडी मूवी थी, इस मूवी का बजट 39 करोड था, अपने इंडिया में इस मूवी ने 7 करोड 22 लाख रुपए कमाए, और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 10 करोड 81 लाख रुपए कमाए, कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ऑफिस में डिजास्टर रही, साल 2020 में एजे डिरेक्टर इनकी मूवी आई ओपरेशन परिंदे, इस मूवी के लिड काष्ट में अमित साद, अकास धाया, राहुल देव, रुच अचार रे शामिल थे, ये एक एक्शन थिलर ड्रामा मूवी थी, ये मूवी OTT प्लेट फारम में रिलीज हुई, ये मूवी थेटर में रिलीज नहीं हो सकी, फ्रेंड्स इस तरह मैंने आपको संजय गद्वी की एजे डिरेक्टर उनकी सभी मूवी के बारे में बता दिया संजय गद्वी की कौन सी मूवी आपकी प्रेवेट मूवी है कमेंट करके जुरूर बताएं, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जोर कीजिए, धन्यवाद